हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे Prime Numbers के बारे में और Composite numbers के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। Prime numbers, prime numbers, those numbers, those numbers which have two factors, which have two factors only are called prime numbers. Prime numbers. For example, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 29, etcetera. बच्चों, प्राइम नंबर वह संख्या होता है जिसके केवल दो फैक्टर्स होते हैं। देखिए, 2, 3, 5, 7, 11, 13 एंड 29 ये Prime Numbers हैं और इसके केवल दो ही फैक्टर्स हैं, एक और ये नंबर खुद। देखिए, इसको बढ़िया से समझिए। Factors of 2 equal to, दो के फैक्टर्स कौन कौन से संख्या हैं? फैक्टर्स मीन्स वह संख्या जो दी हुई संख्या को डिवाइड कर सके। तो दो को कौन कौन डिवाइड कर सकता है? एक और दो। तो total number of factors of 2 कितने हुए? एक, दो। यहाँ पर लिखते हैं total number of factors of factors दो हुए। आप फैक्टर्स ऑफ 3 लिखते हैं। Factors of 3 equal to क्या होंगे? 3 को कौन कौन सी संख्या डिवाइड कर सकता है? पहला संख्या 1 और दूसरा संख्या 3। तो देखिए 3 के टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए?
इसके भी दो हुए। अब बात करते हैं थर्टीन की। Factor of thirteen equal to one thirteen को डिवाइड करेगा और कोई करेगा क्या? हाँ, सिर्फ थर्टीन ही करेगा। तो थर्टीन के टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? टू। इसके बाद आगे की संख्या लीजिए, मान लीजिए फोर्टी वन आप लेते हैं, तो फैक्टर्स ऑफ फोर्टी वन, क्योंकि फोर्टी वन भी एक प्राइम नंबर है, क्या हो जाएगा? One and forty one. Total number of factors of forty one कितने हुए? टू। अब आइए बात करते हैं नाइन्टी सेवन की। Factors of ninety seven equal to one and ninety seven. Total number of factors two हुए। तो बच्चों आप जितनी मर्जी प्राइम फैक्टर्स बतलाइए और उसको चेक करके देखिए, आपको पता चलेगा कि उस प्राइम नंबर के दो ही फैक्टर्स होते हैं। तो कोई भी prime numbers हो उसके केवल दो ही फैक्टर्स होते हैं। अब आप prime numbers को बढ़िया से समझ गए हैं। आपको मैंने लिख के दिखला दिया कि फैक्टर्स ऑफ टू वन और टू होता है। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स दो हुए। फैक्टर्स ऑफ थ्री वन और थ्री होता है, तो इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? टू। तो by definition prime numbers have two factors only. Prime number के केवल दो फैक्टर्स होते हैं और हमने आपको यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी करके दिखलाया। तो prime numbers के बारे में आपने समझ लिया। अब बात करते हैं Composite numbers की। Numbers, composite numbers, those numbers, those numbers which have more than, more than two factors, two factors are called Called composite numbers, composite numbers. Example लीजिए, 4, 6, 9, 10, 12, 15 और भी बहुत सारे संख्याएं हैं जो कंपोजिट होते हैं, इनफाइनाइट हैं। अब इसके फैक्टर्स के बारे में बात करते हैं। फैक्टर्स ऑफ 4 क्या क्या हो जाएगा? 1, 2, 4। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? Total number of factors equal to हो गए 3। 4 के कितने फैक्टर्स हुए? 3, 1, 2 और 4। आप फैक्टर्स ऑफ 6 लिखते हैं। Factors of 6 equal to 1, 2, 3 and 6। इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? 1, 2, 3, 4, इसके हो गए 4। आप फैक्टर्स ऑफ 12 लिखते हैं। 12 का फैक्टर होता है 1, 2, 3, 4, 6 और 12। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? 1, 2, 3, 4, 5, 6। अब इसका एक संख्या लीजिए, मान लीजिए 45 दिया हुआ रहे, क्योंकि 45 ही एक Composite number है, 45। तो इसका फैक्टर्स लिखिए 1, 3, 5, 9, 15 एंड 45। इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हुए? 1, 2, 3, 4, 5, 6। स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं कि factors of composite numbers are more than 2। Composite numbers के जो फैक्टर्स होते हैं वो 2 से अधिक होते हैं। 4 Composite number है, इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं? 3, 2 से अधिक हुआ। फैक्टर्स ऑफ 6 4, 2 से अधिक हुआ। फैक्टर्स ऑफ 12 6, 2 से अधिक है। फैक्टर्स ऑफ 45 6 है। तो आप, आप समझ गए हैं कि प्राइम नंबर के 2 फैक्टर्स होते हैं और Composite number के 2 से अधिक फैक्टर्स होते हैं। By definition की मैं बात करूं तो प्राइम नंबर वह संख्या होता है जिसके दो फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि दो, तीन, पाँच, सात और भी बहुत सारे हैं। और Composite number के दो से अधिक फैक्टर्स होते हैं। कोई भी Composite number आप लीजिए चार, तो इसके तीन फैक्टर्स होते हैं। ट्वेंटी सिक्स, तो इसके भी दो से अधिक होंगे, जैसे वन डिवाइड करेगा ट्वेंटी सिक्स को, टू डिवाइड करेगा और थर्टीन डिवाइड करेगा और ट्वेंटी सिक्स करेगा। इस प्रकार से ट्वेंटी सिक्स के भी टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हो गए, चार, दो से अधिक है। तो समझ सकता हूँ कि आप प्राइम नंबर और Composite number को बढ़िया से समझ गए होंगे। अब मैं अपना वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ।